हर्निया क्या है, हर्निया के लक्षण क्या है, इसकी रोकथाम कैसे की जा सकती है, इसके लिए क्या-क्या सावधानी हमें रखनी चाहिए। तो जय हिंद प्यारे बच्चों, मैं रोबिन तोमर आपके लिए लेकर आया हूं आज का मेडिकल का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हर्निया, क्योंकि ये एक ऐसा मेडिकल पॉइंट है जिसमें बहुत सारे बच्चे हर बार बाहर होते हैं और ये बच्चे छोटी-छोटी लापरवाही करते हैं जिसकी वजह से हर्निया जैसी जो बीमारी है वो शरीर में कहीं ना कहीं डेवलप हो जाती है और उस पर हम ध्यान नहीं देते। जब हम जाते हैं मेडिकल के लिए और वहां पर हमें पता लगता है कि इस प्रॉब्लम की वजह से हमें रीमेडिकल मिल चुका है और रीमेडिकल के बाद अब हम ऑपरेशन भी नहीं करा सकते क्योंकि इतना टाइम नहीं मिलता है कि उस ऑपरेशन को कंप्लीटली क्योर किया जा सके और फिर फाइनली आपको रिजेक्शन का एक ठप्पा मिल जाता है जिससे बच्चे काफी परेशान होते हैं। तो बेटा आज हम बात करने वाले हैं इसी टॉपिक पर, हर्निया पर। तो हर्निया कितने प्रकार की होती है, क्या इसके कारण है, किस वजह से ये होती है और हर्निया रोग को किस तरीके से ठीक किया जा सकता है और किस तरीके से इसकी रोकथाम की जा सकती है, वो सारी बातें हम जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हर्निया क्या है। जब पेट का कोई अंदरूनी अंग छेद के माध्यम से बाहर आने लगता है, कमजोर छेद के माध्यम से, तो उस स्थिति को हर्निया कहा जाता है। इन अंगों में मुख्य रूप से पेट की मांसपेशी या ऊतक और बहुत बार आंत यानी इंटेस्टाइन पेट की कमजोर दीवार में छेद करके बाहर आ जाती है। पेट में हर्निया होना सबसे आम है, लेकिन यह जांघ के ऊपरी हिस्से और पेट के नीचे यानी कि जो ग्रोइन क्षेत्र है, पेट और जांघ के बीच का भाग, उसमें भी बहुत देखने को मिलता है। तो बेटा है क्या, देखो हर्निया क्या होता है, ज्यादातर ये पेट से ही रिलेटेड जो है बीमारी है, क्योंकि हमारा जो पेट की जो स्किन होती है ऊपर की, वो आपने देखा है कि वो कहीं ना कहीं बाकी पूरे शरीर के हिस्से से कमजोर होती है या लचीली होती है। और इसमें अंदर क्या होता है कि अंदर कहीं भी कमजोर हिस्सा अगर कहीं भी मिल जाए तो उसमें से आ, कोई भी आंत हो गई या कोई भी टिश्यू हो गया, वो हल्का सा बाहर आ जाता है। ऐसा नहीं कि बाहर निकल के आ जाएगा, स्किन से बाहर नहीं आता, लेकिन आपको कहीं से दिखता है कि स्किन फूली फूली सी लगने लगती है, तो वही प्रॉब्लम हर्निया है। और ये जो जांघों वाला पोर्शन है इसमें भी बहुत ज्यादा देखने को मिलता है। अब हम बात कर लेते हैं, हर्निया कोई आपातकालीन स्थिति नहीं है, इसकी वजह से व्यक्ति को सामान्य दर्द होता है, कभी-कभी गंभीर दर्द भी महसूस होता है, ज्यादातर सामान्य दर्द ही रहता है। लेकिन अगर ठीक समय पर उचित उपचार ना किया जाए तो इसके जो परिणाम है वो काफी गंभीर देखने को मिल सकते हैं। और इसका जो उपचार है वो सर्जरी से बड़ी आसानी से किया जा सकता है। एक नॉर्मल सर्जरी होती है, ठीक है, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी नहीं, एक नॉर्मल सर्जरी के थ्रू इसका उपचार किया जा सकता है।
अब बात करते हैं हर्निया के कितने प्रकार होते हैं। हर्निया जो है मुख्यतः चार प्रकार इसके देखने को मिलते हैं। तो पहला जो इसका प्रकार है वो है वक्षण हर्निया। तो ये वंक्षण हर्निया होता है, ये सबसे आम है, सबसे ज्यादा ये देखने को मिलता है। वक्ष आपको पता होगा कौन से हिस्से को वक्ष बोलते हैं, तो उसी से रिलेटेड ये है। यह सबसे आम हर्निया है। अगर किसी व्यक्ति के शरीर से आंत पेट के निचले, पेट के किसी कमजोर रास्ते से या पेट की निचली दीवार के हिस्से से बाहर आने लगे तो उसे वंक्षण हर्निया कहते हैं। जैसे देखो ये पेट और जो जांग आपकी है उसके बीच का पोर्शन है, तो यहां पर सबसे ज्यादा प्रेशर होता है, जो आपकी इंटेस्टाइन होती है सबसे ज्यादा प्रेशर होता है, जो लोअर आपका ये बेली फैट होता है ना, यहां पर, यहां पर सबसे ज्यादा, और ये सबसे कमजोर स्किन भी होती है। आप देखते होगे ये बहुत ज्यादा जो है यहां पर इजी होती है, कमजोर स्किन होती है, तो यहां पर हर्निया के ज्यादा देखने को मिलते हैं। यहां से जो आपकी इंटेस्टाइन वगैरह है वो क्या होता है, वो हल्की जो आपकी लेयर है फैट वाली लेयर, उसको छेद के बाहर की तरफ आ जाती है, इकट्ठी हो जाती है, ठीक है, तो वो उस तरह की प्रॉब्लम बन जाती है। नेक्स्ट होता है आपका हाइटल हर्निया, जो आपको सामने देखो देखने को मिल भी रहा है। हाइटल हर्निया तब होता है जब आपके पेट का ऊपरी हिस्सा, पेट का ऊपरी हिस्सा जहां आपकी चेस्ट खत्म होती है, आपके पेट और छाती को अलग करने वाली बड़ी मांसपेशी से होकर बाहर निकलती है, ठीक है, जहां आपकी जो छाती है लोअर चेस्ट वो खत्म होती है और पेट शुरू होता है, वहां पर ये ज्यादातर देखने को मिलती है। आपका डायफ्राम में एक छोटा सा अंतराल आ जाता है जिसके माध्यम से आपकी जो भोजन की नली है आपके पेट से जुड़ने से पहले बाहर की ओर गुजरती है, ठीक है। तो ये बहुत कम देखने को मिलता है क्योंकि यहां से शरीर का जो ये पार्ट है ये काफी कठोर होता है, काफी स्ट्रोंग होता है, तो ये बहुत कम देखने को मिलता है। नाल हर्निया ये नाभि से रिलेटेड होती है, ये बच्चों में बहुत देखने को मिलता है। नाभि संबंधी हर्निया नाभि के पास एक नरम सूजन या उभार पैदा कर देता है। यह तब होता है जब आंत का हिस्सा पेट की मांसपेशियों में नाभि के माध्यम से बाहर निकलता है, क्योंकि नाभि का हिस्सा भी कमजोर होता है तो जो आंत है वो हल्की बाहर की तरफ आने लगती है। आपने देखा होगा किसी किसी की नाभि जो है बाहर की तरफ आ जाती है, ठीक है। तो ये ज्यादातर बच्चों में देखने को मिलता है, आमतौर पर ये शिशुओं में ही सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। इसके बाद है उदर हर्निया, ये भी एक नॉर्मल है क्योंकि ये भी पेट का जो निचला हिस्सा है उसी से संबंधित है। वेंट्रल हर्निया पेट की दीवार में कमजोरी या अंतराल के माध्यम से आंत या अन्य जो टिश्यूज है किसी भी फैलाव को दर्शाता है। यानी ये भी जो आपका होता है, ये आपका जो लोअर बेली फैट है, जहां पर ये वाला लोअर, लोअर जो ये बेली फैट है यहां से रिलेटेड है, यहां पर एक उबार सा देखने को मिलता है, यहां पर इकट्ठा सा हो जाता है, अंदर की जो नसें है, इंटेस्टाइन है, तो वो हर्निया यहां पर देखने को मिलता है। अब बात कर लेते हैं हर्निया के लक्षण क्या है। कई मामलों में हर्निया एक दर्द रहित सूजन से अधिक कुछ नहीं है। दर्द रहित यानी दर्द ज्यादा नहीं होगा, एक सूजन सी, कहीं भी एक सूजन सी यानी एक इकट्ठा सा हो जाएगा कुछ देखने में।
जिसमें कोई समस्या नहीं होती, तत्काल चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं होती। ज्यादातर लोग ध्यान भी नहीं देते, सोचते हैं नॉर्मल चीज है, कोई बात नहीं, क्योंकि दर्द होता नहीं, हल्की सी इकट्ठी हो जाती है इंटेस्टाइन वगैरह कहीं पे, तो वो ज्यादा ध्यान देते नहीं लोग। हालांकि हर्निया असुविधा और दर्द का कारण हो सकता है, खासकर जब आप खड़े होते हैं, शरीर में खिंचाव होता है या भारी सामान उठाते हैं, तो ऐसे में लक्षण सामान्य से खराब हो सकते हैं और कुछ समय के बिगड़े हुए रह सकते हैं। अक्सर देखा गया है कि लोग हर्निया की वजह से पेट में आई सूजन या दर्द की ओर कोई खास ध्यान नहीं देते, लेकिन समय के साथ समस्या बढ़ने लगती है, फिर वो जो है डॉक्टर के पास जाते हैं, फिर उसकी एक तत्काल सर्जरी कराई जाती है। आ, उदाहरण के लिए जब आंत का हिस्सा एक वंक्षण हर्निया द्वारा बाधित किया जाता है तो सर्जरी के द्वारा उसको फिर अंदर धकेला जाता है वहीं पर, और धकेल कर टांकों के द्वारा उसको सील दिया जाता है। फिर उसमें रेस्ट वगैरह करने को बोला जाता है और अच्छा खाना खाने के लिए बोला जाता है, जिससे प्रोटीन शरीर में ज्यादा जाए और आपका जो फैट भी है वो आराम से कम हो जाए, क्योंकि ज्यादा फैट होगा तो आपका अंदर से जो शरीर है यानी स्किन के नीचे का जो पार्ट है वो कमजोर होने लगेगा। तो वहां से फिर आपकी जो इंटेस्टाइन है, जब भी प्रेशर लगेगा तो आपकी इंटेस्टाइन बाहर की तरफ भागेगी, आपकी जो आंत है, और वो कहीं भी उसको थोड़ा बहुत भी छिद्र मिल गया, कमजोर पार्ट मिल गया, तो वो वहीं फैट को चीरते हुए स्किन के नजदीक आके इकट्ठा होने लगती है। वही यहां पर हर्निया है। अब देखो हर्निया होने के पीछे का क्या कारण है। हर्निया होने का सबसे सटीक कारण है कि मांसपेशी की कमजोरी। जब मांसपेशियां कमजोर हो जाती है, फिर जब खिंचाव वहां पर होता है कुछ वजन वगैरह उठाने से या ज्यादा दौड़ने से, ज्यादा शारीरिक व्यायाम करने से खिंचाव पैदा होता है, तो वहां पर जो है हर्निया की प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। अब देखो इसके लक्षण है, उम्र बढ़ने के कारण भी हो जाता है, क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी तो थोड़ा सा आपका जो शरीर है वो ढीला ढाला होना शुरू हो जाएगा, फैट आपका लूज होना शुरू हो जाएगा, तो ऐसी स्थिति में प्रॉब्लम बढ़ने के चांस रहते हैं। चोट या सर्जरी से कोई नुकसान होने पर चोट लग जाती है, कभी कभार सर्जरी वगैरह आपने कराई और प्रॉपर तरीके से वो नहीं हुई तो वहां से हो जाता है, इंटेस्टाइन वगैरह निकलने लगी हल्की हल्की। जोरदार व्यायाम या भारी वजन, ज्यादा भारी वजन उठाने से भी आपने सुना होगा कि जब हम स्क्वाट्स वगैरह करते हैं या ज्यादा हैवी लिफ्ट करते हैं तो हमें बोला जाता है सपोर्टर जरूर रखिए। सपोर्टर के लिए क्यों बोला जाता है? क्योंकि जब हम लिफ्ट करते हैं, सपोज करो स्क्वाट्स ही है, जब हम नीचे बैठते हैं तो पूरा लोड, जब हम ऊपर उठते हैं तो पूरा का पूरा लोड आता है, और वो लोड कहां आता है? वो आता है लोअर पार्ट पे। ये लोअर बेली फैट जो है इसके नीचे जो बेल्ट वाला हिस्सा है, इस पर पूरा लोड आता है। और ऐसा होने से कभी कभार जो ये यहां पर वाटर होता है, क्योंकि जब आप आ, मूत्र प्रक्रिया जो आपकी होती है तो वहां वाटर ज्यादा से ज्यादा नीचे नीचे इकट्ठा होगा, किडनी से, किडनी के पास, तो यहां वाटर इकट्ठा होगा। तो कभी कभार क्या होता है, वो वाटर जो है वो क्योंकि वाटर का काम क्या है, इकट्ठा हुआ है वाटर तो पेनिस के जरिए उसको बाहर आना है, लेकिन कभी कभार वो वाटर इकट्ठा जो हुआ है वो दबाव के कारण टेस्टिकल्स में चला जाता है, और जैसे ही वो टेस्टिकल्स में चला जाता है तो टेस्टिकल्स में फुलाव आ जाता है, और फिर बोला जाता है, काफी नॉर्मल गांव वाली भाषा में बोला भी जाता है कि इसको पानी उतर गया, तो उसका फिर ऑपरेशन होता है। तो ये बहुत जटिल समस्या बच्चों में आते हैं, और ज्यादातर युवाओं में तो यही देखने को मिलती है कि जब वो ज्यादा लोड उठाते हैं, ज्यादा सपोज करो हैवी लिफ्ट करते हैं, या वो विदाउट सपोर्टर बिना लंगोटी के रेस मारते हैं, सूट मारते हैं, तो उससे क्या होता है, कभी कभार लोड इतना आ जाता है कि वो जो वाटर होता है नीचे होल्ड रहता है बॉडी में, वो टेस्टिकल्स में चला जाता है। तो ये सबसे ज्यादा प्रॉब्लम बनती है युवाओं में। आगे बात करते हैं पुरानी खांसी या पुरानी प्रतिरोधी फुफ्फुस विकार, यानी कि पुरानी खांसी वगैरह, क्योंकि खांसी में भी बहुत ज्यादा लोड आता है, तो वहां भी शरीर का अगर पेट का कोई पार्ट कमजोर हो जाए तो वहां से ये स्थिति उत्पन्न हो सकती है। गर्भावस्था, ये तो खैर आपके लिए नहीं है, ये चांस भी कम बनते हैं। कब्ज वगैरह, यानी अगर आपको कब्ज रहता है लगातार तो आप क्या करते हो, बहुत ज्यादा प्रेशर लगाते हो, बहुत ज्यादा आप फोर्स के थ्रू सोचते हो कि मल का त्याग कर दे, लेकिन जब आप वो फोर्स लगाते हो तो सीधी सी बात है, फोर्स तो पेट पे ही जा रहा है, इंटेस्टाइन पे जा रहा है। अब जब इंटेस्टाइन पे फोर्स जाता है, अगर शरीर का कोई भी कमजोर पार्ट है तो इंटेस्टाइन पे जब फोर्स जाएगा आंत पे, तो वो बाहर की तरफ निकलने की कोशिश करेगी, और जब वो बाहर की तरफ निकलने की कोशिश करेगी, अगर उसको कहीं भी पेट पर आ, कोई वीक पार्ट मिल गया तो वो वहां से निकलने की कोशिश करेगी। तो यहां भी एक ये बड़ी समस्या रहती है। अधिक वजन या मोटापा, ये तो मैंने बताया ही है। हाँ जी, ये ज्यादातर मैं बता ही चुका हूं। हर्निया का उपचार कैसे किया जाता है भाई, इस प्रक्रिया में आपका एक जो है ऑपरेशन ही एक कारगर है, सर्जरी आपको करानी पड़ती है। नॉर्मल सर्जरी होती है, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होती। अगर किसी को प्रॉब्लम है वो सर्जरी पहले ही करा ले, क्योंकि पांच छह महीने, देखो सर्जरी जब आप कराते हो तो सर्जरी को अच्छे से, बिल्कुल अच्छे तरीके से कंप्लीट होने में, सही होने में चार पांच महीने लग जाते हैं। उसी के बाद आप मेडिकल फिट हो सकते हो। आप सोचो मैं आज करा लूं और एक महीने बाद या पच्चीस दिन बाद मैं रीमेडिकल देने चला जाऊं, तो सर्जरी अभी अभी हुई है, तो आपकी जो सर्जरी है वो अच्छे से हील नहीं होगी, घाव हील नहीं होगा, और जब तक घाव हील नहीं होगा वो दिखेगा साफ साफ, और अगर वो दिखेगा तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। हाँ जी, सामान्य रोकथाम क्या है, यानी सामान्य जिसको नहीं है हर्निया की प्रॉब्लम वो क्या क्या कर सकते हैं कि उनको ये प्रॉब्लम आए भी ना। धूम्रपान वगैरह करते हो तो ये तो छोड़ दो, हालांकि आप तो धूम्रपान वगैरह नहीं करते, आपकी तो उम्र ही क्या है, स्टूडेंट हो, स्टूडेंट तो मुझे नहीं लगता करते होंगे। लगातार खांसी होने से बचे, लगातार खांसी होने से बचे, क्योंकि बार बार अगर पेट पर प्रेशर पड़ेगा तो कहीं ना कहीं कमजोरी, पेट की जो वॉल है आपकी या जो स्किन के नीचे का फैट है वो कहीं ना कहीं कमजोर पड़ेगा तो दिक्कत आएगी। एक मध्यम शरीर का वजन बनाए रखे, वजन बहुत ज्यादा भी ना होने दे, बहुत कम भी ना रहने दे, तो एक अच्छा अपना वजन बनाए रखे, अच्छा खाओ।
मल त्याग करते समय या पेशाब के दौरान तनाव न करें, पेशाब करते हुए ज्यादा प्रेशर ना दे, या मल त्याग करते सुबह फ्रेश होते टाइम ज्यादा दम ना लगाए, ज्यादा प्रेशर ना दे। अब इससे कैसे बच सकते हो आप कब्ज से? आप क्या कर सकते हो, डेली एक मुट्ठी चना भीगा हुआ जिसका आप स्प्राउट्स बना लो, और एक मुट्ठी मूंग की दाल, एक मुट्ठी चना और एक मुट्ठी मूंग की दाल पानी में भिगो के रख दो रात में, अगले दिन सुबह किशमिश वगैरह और डाल दो उसमें 10-20, अगले दिन उसको खाते रहो बीच बीच में, ऐसा नहीं कि बैठ के एक बार में खाओ, जब भी आपका कुछ मन सा करे तभी डाल लो, बीच बीच में उसको खाते रहो। तो उनमें क्या होता है कि इनमें आपका फाइबर अच्छी मात्रा में होता है, तो फ्रेश होने में ये बहुत ही ज्यादा हेल्प आपके करते हैं, क्योंकि जो इंटेस्टाइन होती है इसको अच्छे से ये साफ कर देती है, तो फ्रेश होने में आपकी मदद होती है। तो ये चीज आप कर सकते हो कब्ज से बचने के लिए। ऐसे व्यायाम करें जो आपके पेट की मांसपेशियों को मजबूत रखे, यानी पेट के व्यायाम जरूर करें, जैसे सिटअप्स हो गए जरूर करें, या फिर जैसे लटकना हो गया, लटके ज्यादा से ज्यादा टाइम, उसमें भी पूरा शरीर खिंचता है, वो भी अच्छा है। सिटअप्स में भी बहुत अच्छा आपकी एक्सरसाइज है। रनिंग वगैरह भी करे तो जिससे आपका शरीर हेल्दी रहे, शरीर स्ट्रोंग होता चला जाए, तो ऐसे आप व्यायाम जरूर करें। वजन उठाने से बचे, बहुत भारी वजन ना उठाए, और अगर वजन उठाए भी तो पूरा अपना सपोर्टर वगैरह अच्छे से, आ, अपना जो लंगोट है या सपोर्टर है वो पहने, लोअर बैक पे बेल्ट वगैरह लगाए, तो पूरे अच्छे से आपको करना है, जल्दबाजी नहीं करनी। तो ये था हर्निया का, तो जिससे रिलेटेड जितनी भी समस्याएं थी मैंने सारी आपको अच्छे से समझा दी। तो उम्मीद करूंगा कि ये आपको बहुत ही ज्यादा फायदा पहुंचाएगी ये वीडियो। और नेक्स्ट पॉइंट हमारा होगा जिसमें बच्चे बहुत ज्यादा बाहर हुए फ्लैट फुट, तो जल्दी लेकर आऊंगा मैं फ्लैट फुट और उसको कैसे सही किया जा सकता है, कितना दिन उसको सही करने में लग जाता है, सही होता भी है या नहीं होता है, उसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। तो आज यहीं तक रखेंगे। जय हिंद, जय भारत।